Beneficiary name may only contain alphanumeric का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। जब आप किसी भी बेनिफिशियरी का नेम किसी अकाउंट में ऐड करते हैं या फिर किसी फॉर्म में ऐड करते हैं तो आपको इस तरीके का एरर मैसेज दिखाई देता है और इसका मतलब ये है कि आप जो बेनिफिशियरी का नेम है वो सिर्फ अल्फ़ाबेट्स में ही लिख सकते हैं या नंबर्स में लिख सकते हैं। यानी कि कई बार जैसे किसी बेनिफिशियरी का नाम होता है A B son of B C, तो आप सन ऑफ की जगह पर एस स्लैश ओ लिख देते हैं या डॉटर ऑफ की जगह पर डी स्लैश ओ लिख देते हैं। तो इस तरीके से मत लिखिए, या तो आप पूरा डॉटर ऑफ लिखिए, डॉटर की स्पेलिंग लिख दीजिए और फिर ओ एफ ऑफ लिख दीजिए, या आप सन ऑफ लिखना चाहते हैं तो सन की स्पेलिंग लिख दीजिए फिर ऑफ लिख दीजिए, यानी एस ओ एन सन और ओ एफ ऑफ। इसी तरीके से फादर ऑफ, मदर ऑफ, जो भी आप लिखना चाहते हैं वो आपको सिर्फ अल्फ़ाबेट्स में ही लिखना पड़ेगा। जो एट का साइन है, परसेंट का साइन है, या फिर आप स्लैश, हाइफन, फुल स्टॉप, ये सब यूज़ नहीं कर सकते हैं बेनिफिशियरी के नाम में। इसका यही मतलब है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।